हाय एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है naveen dahiya यूट्यूब चैनल में। काफ़ी दिनों के बाद आज फिर से एक वीडियो आपके लिए है। तो ये ये जो वीडियो है ये है आपके एडमिशन्स के रिगार्डिंग। CRSU में जो आपके एडमिशन ओपन हुए हैं, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए हैं, तो ये जो आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए हैं यूजी के B.Ed, B.Ed special, D B.Ed, B.Ed and BPS. तो ये आपके रजिस्ट्रेशन जो है 11 से स्टार्ट हो चुके हैं। मैं थोड़ा बीमार थी इसलिए आपको अपडेट नहीं कर पाई, लेकिन अभी भी टाइम है आपके पास। जो आपकी लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी 30 नवंबर। 30 नवंबर तक आप अपना रजिस्ट्रेशन जो है कर सकते हो। और अगर किसी भी कैंडिडेट को B.Ed, B.Ed special, D B.Ed, B.Ed या फिर बीपीएस में एडमिशन लेना है तो उसके रिगार्डिंग आप मुझसे पूछ सकते हो। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है एडमिशन से रिगार्डिंग तो आप मुझसे पूछ सकते हो और आप अपना एडमिशन ले सकते हो। ठीक है, अगर किसी को B.Ed में लेना है एडमिशन या फिर बीपीएड में एडमिशन लेना है, बीपीएस में एडमिशन लेना है, तो पर्सनली आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो आपकी ओपनिंग डेट है वो 11 से रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो चुके हैं और जो लास्ट डेट है आपकी वो है 30 नवंबर। जो डिटेल होगी इसकी वो मैं आपको अभी बता दूंगी कि कौन क्या आपकी एलिजिबिलिटी होगी, एडमिशन शेड्यूल क्या रहेगा, फीस स्ट्रक्चर क्या होगा और जो आपका प्रोस्पेक्टस है CRSU की तरफ से जो जारी किया गया है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो लास्ट तक देखिए रहे, देखते रहिएगा। अगर किसी को भी एडमिशन लेना है तो ये वीडियो ज़रूर देखिए। सो, ये है आपका नोटिफिकेशन जिसमें आपको यहाँ पर बताया गया है कि आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो होंगे वो 11 नवंबर से स्टार्ट हैं। लास्ट डेट आपकी फॉर्म की है 30 नवंबर। और जो आपकी करेक्शंस हैं, अगर कोई आप करेक्शन करना चाहते हो अपने फॉर्म में तो वो 1 दिसंबर से लेकर 3 दिसंबर के बीच में होगी। फर्स्ट मेरिट लिस्ट आपकी 11 दिसंबर को लगेगी। ठीक है, उसके बाद सेकंड मेरिट लिस्ट होगी 21 तारीख को। उसके बाद थर्ड जो होगी वो फिजिकल काउंसलिंग के थ्रू आपके एडमिशन्स होंगे। जो जिन भी कैंडिडेट्स का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है तो वो अपने 28 से लेकर 2 जनवरी तक, 2 जनवरी 2022 तक अपना एग्ज़ाम, अपने जो एडमिशन है वो ले सकते हो। और आपकी जो क्लासेस स्टार्ट होंगी वो 7 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगी। ये है आपका प्रोस्पेक्टस B.Ed के लिए। ठीक है, B.Ed, बीपीएड, बीपीएस जिसमें भी एडमिशन आपको लेना है, जो जनरल कैटेगरीज के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आपकी रहेगी थाउजेंड रुपीज़ फीस एंड छः सौ पच्चीस रुपीज़ आपकी रहेगी एस सी बी सी के जितने भी कैंडिडेट्स हैं, डिफरेंटली डिसेबल्ड पर्सन, और जो हरियाणा की गर्ल्स हैं उनके लिए भी ये फ़ीस रहेगी आपकी छः सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। कोई भी लड़की है जो हरियाणा की है और तो वो आपके जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस रहेगी वो रहेगी छः सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। ग्यारह से स्टार्ट हो चुके हैं, लास्ट डेट आपकी तीस तारीख है। किसी को एडमिशन लेना है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर जो आपकी फर्स्ट काउंसलिंग दी गई है कब है, सेकंड काउंसलिंग दी गई है, उसके बाद फिजिकल फिजिकली काउंसलिंग के थ्रू आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। जिनका गवर्नमेंट कॉलेज में नंबर नहीं पड़ा है वो प्राइवेट कॉलेज में अपना नंबर, अपना जो एडमिशन है वो ले सकते हो, ठीक है। तो जिस भी स्टूडेंट को लगता है कि उनका गवर्नमेंट में अब नंबर नहीं पड़ेगा तो आप प्राइवेट में एडमिशन लेना चाहते हो, आप कहीं से भी हो, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। हम आपको आपका एडमिशन कराएंगे, प्लस आपके लिए ऑनलाइन क्लासेस की सुविधा होगी हमारे पास, और आपको हैंड रिटन नोट्स दिए जाएंगे, आपको क्लासेस भी प्रोवाइड कराई जाएंगी, ठीक है। चलिए, ये कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो किसी कॉलेज के लिए हैं। अभी हम एलिजिबिलिटी देख लेते हैं, आपकी एलिजिबिलिटी क्या होगी। यह आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। बीएड बीएड स्पेशल कैंडिडेट्स के लिए टू ईयर का प्रोग्राम है। जिस भी स्टूडेंट्स के 50 परसेंट मार्क्स हैं उनका एडमिशन स्टार्ट होगा। एटलीस्ट 50 परसेंट मार्क्स आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए। अगर आप S C S T blind visually and different abled persons हैं, ओनली फॉर हरियाणा स्टूडेंट्स के लिए है ये, और आपकी जो परसेंटेज है ग्रेजुएशन में वो 47.5 होनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई स्टूडेंट बीटेक का है जिन्होंने टेक्नोलॉजी से अपनी ग्रेजुएशन की हुई है तो उनके 55 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। 52.55 परसेंट उनके लिए हैं जो S C S C S C S T blind है, विजुअली डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है, उनके लिए है, ठीक है। उसके बाद ये बीपीएड के लिए यहाँ पर दिया गया है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। जो भी स्टूडेंट्स बीपीएड में एडमिशन लेना चाहते हैं वो यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये बीपीएड का टू ईयर का प्रोग्राम है। उसके बाद बीपीएस का भी यहाँ पर गिवन है, किसी को देखना है बीपीएस की एलिजिबिलिटी तो आप यहाँ पर देख सकते हो। प्रोस्पेक्टस आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है।
अब हम फ़ीस की बात कर लेते हैं कि आपकी फ़ीस क्या रहेगी। ये फ़ीस स्ट्रक्चर है आपका एनुअली 45,000 पर ईयर आपकी फ़ीस रहेगी। ये फ़ीस आपकी यूनिवर्सिटी में जाती है, ठीक है। और जो बीएड स्पेशल है टू ईयर के प्रोग्राम जो है उनकी भी 44,000 पर ईयर फ़ीस आपकी रहेगी, ठीक है। डीपीएड के लिए टू ईयर जो प्रोग्राम है, रेगुलर कोर्स है, ये पच्चीस हज़ार आठ सौ फीस है। बीपीएड टू ईयर प्रोग्राम है, ये भी फोर्टी फोर थाउजेंड फीस आपकी रहेगी। उसके बाद बीपीएस थ्री ईयर प्रोग्राम है, ये ये आपकी रहेगी पच्चीस हज़ार। ये प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीस यहाँ पर गिवन है, ठीक है। ये यहाँ पर टोटल और अलग से बताया गया है। उसके बाद है कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हो, क्या प्रोसेस रहेगा आपका रजिस्ट्रेशन का, तो यहाँ पर आप इसको पढ़ लीजिएगा। जिसको भी अगर खुद कोई बच्चा अपना अप्लाई कर रहा है तो आप यहाँ पर इसको चेक कर सकते हो कि कैसे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अगर कोई नहीं अप्लाई कर रहा है खुद से तो आप अपने कॉलेज में जाकर अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट करा सकते हो, प्लस आप ऑनलाइन भी डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हो। यहाँ पर ये देखिए, ये आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। प्रोस्पेक्टस, कंप्लीट प्रोस्पेक्टस में आपको मिल जाएंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए, क्या कुछ होना चाहिए, ठीक है। तो लास्ट में मैं आपको ये कहूँगी, अगर किसी भी स्टूडेंट को CRSU में एडमिशन लेना है, बीएड में लेना है, बीएड स्पेशल में लेना है, या फिर आपको बीपीएड में लेना है, बीपीएस में लेना है, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप हमारे यहाँ से एडमिशन लेते हो तो आपको ऑनलाइन क्लासेस की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड होंगी, हैंड रिटन नोट्स आपको मिलेंगे, प्लस जो फाइल्स हैं वो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही दी जाएंगी, ठीक है। फ़ीस के बारे में जो भी आपको पूछना है, कुछ भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए तो बस इतना ही। और किसी को भी या फिर किसी रिलेटिव को एडमिशन लेना है बीएड में, किसी भी स्टूडेंट्स के रिलेटिव को लेना है तो भी आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। चलिए आज के लिए तो बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you for watching my videos. And channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिए।